मैं रवि आपको एक ऐसा टेक्निक बताना चाह रहा हूँ। देखिए, पौधा लगाने से कितने दिन मिट्टी चढ़ाना चाहिए, ये देखिए लाइन से लाइन है। अभी मेरा वीडियो ये ए टू जेड जानकारी बताऊंगा। मेरे वीडियो को पूरा देखें, पूरा देखेंगे तो अच्छी तरह समझ में आएंगे। हमने one two three four five part बनाए हैं। आप देखिए, पौधा से छः इंची की दूरी पे गिराना चाहिए, वो भी कितना गिराना चाहिए। आप एक मुट्ठी यानी सौ ग्राम में दस पेड़ में डालना चाहिए। और एक खाद डालने के बाद आप अच्छी तरह से फावड़े से खाद को मिला दें। इससे फ़ायदा होता है कि आपका जो खाद डाले हैं छः इंची गहराई तक चला जाता है और पौधे पे किसी प्रकार का डैमेज नहीं होता है और मिट्टी चढ़ाने पे अधिक खाद का मात्रा भी नहीं होता है। ये देखिए, हमने मिट्टी चढ़ा दिए हैं। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे चढ़ाया जा रहा है। आप इसको विस्तार से देखें और अच्छी तरह देखें और कितना ज़्यादा चढ़ाना चाहिए। आपका बरसात का मौसम हो या जाड़े का मौसम, हर फसल या लौकी का फसल पे आप मिट्टी चढ़ाना अनिवार्य होता है, जिससे पानी चलाने से उसके जो बेड होता है उसमें जड़ का विकास होता है। ये देखिए, प्रूनिंग चालू हो गया है और बद भी आ रहा है देखिए, और फल भी आना प्रारंभ हो गया है, फूल भी आ रहा है। आपको बेड बनाने से फ़ायदा ये होता है कि मिट्टी वहाँ भूरी होती है और फल का साइज़ अच्छा बना रहता है और ज़्यादा नमी नहीं रहता है। और ये देखिए लौकी का साइज़ है। ऐसे प्रक्रिया का आप काम करेंगे तो इस पे ये प्रकार का जो फल लगा है वो आपका भी लगेगा। और जो भी कीड़े का दिक्कत है तो हमने लौकी का part one, part two, part four तक बनाया है। आप पार्ट वन भी देख सकते हैं, पार्ट टू, पार्ट थ्री भी देख सकते हैं। आप देखने से संतुष्ट अवश्य होंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपका दोस्त रवि। ये देखिए, एक नंबर का साइज़ लौकी है। देखिए, मार्केट में मेरा बेटा आया है सप्लाई करने के लिए। आप पौधा लगाने के बाद कीटनाशक तुरंत ही करना चाहिए स्प्रे। अगर तुरंत स्प्रे नहीं करेंगे तो आपके जो पत्ते हैं उस पर रेड रेड माइट लग सकते हैं सक सकते हैं। और जो कीड़े होते हैं जो अरहर के ऊपर लगते हैं वो कीड़े नीचे से काटते हैं। वो सब रोकथाम के लिए मैंने पार्ट वन पार्ट थ्री कीटनाशक का कैमो बना कर दिखाया हूँ, आप उसमें जाकर देख लीजिए।